Bagmati news India को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
कान खुले दिमाग चौकस, ध्यान से सुन लो सारे।
कान खुले, दिमाग चौकस, ध्यान से सुन लो सारे। मस्तिष्क ज्वर से लड़ना है तो गुर सीख लो सारे।
मस्तिष्क ज्वर से लड़ना है तो गुर सीख लो सारे। ना आधी सुनो, ना पौनी, सुन के जाना बात ये पूरी।
खतरे के निशान, लक्षण की पहचान और उपचार के लिए क्या है ज़रूरी?
मस्तिष्क ज्वर का अगर समय से पहचान और इलाज ना हो तो बच्चा विकलांग हो सकता है। उसके दिमाग पर गहरा असर पड़ सकता है, उसे लकवा मार सकता है, यहाँ तक कि उसकी जान भी जा सकती है। ये बुखार ज़्यादातर धान के खेत, लीची के बागान, सुअर बाड़ों और जलीय पक्षी जैसे बत्तख, बगुला इत्यादि के आसपास रहने वालों में होता है। ये मच्छरों के काटने और कुपोषित बच्चों द्वारा खाली पेट केवल कच्ची पक्की लीचियों के खाने से भी हो सकता है। कुपोषित बच्चों में इसका ज़्यादा खतरा रहता है।
बस खतरा जान लिया और समझा जंग जीत ली। अरे अभी तो बात बाकी है पहचान की, उपचार की।
मस्तिष्क ज्वर के कई लक्षण हो सकते हैं, जैसे तेज बुखार आना और बुखार बने रहना, शरीर में चमकी होना, दांत पर दांत बैठना, पूरे शरीर या किसी खास अंग में ऐंठन होना, बच्चे का सुस्त या बेहोश होना, चींटी काटने पर भी असर ना होना, दौरा पड़ना, बेचैनी, चिड़चिड़ापन, ये सब भी मस्तिष्क ज्वर के लक्षण हैं।
अरे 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 कहाँ चल दिए? सोचा लक्षण पहचान लिया, अब मस्तिष्क ज्वर से काहे का डर? पर कहीं इसने पकड़ लिया तो सोचो क्या करोगे यहाँ से जाकर।
मस्तिष्क ज्वर के लक्षण दिखते ही आशा दीदी या आंगनबाड़ी दीदी से तुरंत बात करें। निशुल्क एंबुलेंस हेतु एक शून्य दो एवं आपातकालीन सहायता हेतु एक शून्य चार नंबर डायल करें और बच्चे को जल्द से जल्द पास के अस्पताल में ले जाएँ और डॉक्टर को दिखाएँ और तब तक नल के पानी में भीगा कपड़ा शरीर पर रखें। बुखार कम करने की कोशिश करें। अगर बच्चा बेहोश हो या दौरा पड़ रहा हो तो उसे एक करवट लिटाकर रखें और गर्दन बिल्कुल सीधी रखें। पीठ पर ना तो लिटाएँ, ना मुँह में कुछ डालें, ना नाक बंद करें। बच्चे के पास भीड़ ना करें। बच्चे के कपड़े उतारकर उसे हवादार, छायादार स्थान पर रखें। ना हिलाएँ, ना जगाने की कोशिश करें। अगर बच्चा होश में हो तो साफ़ पानी में ओआरएस मिलाकर पिलाएँ।
तो सुन ली ना पूरी बात, अब जाकर बताना सबको।
और मस्तिष्क ज्वर से बचने के ये चार तरीके सीख लो।
पहली, बच्चों को सोने से पहले भर पेट खाना खिलाएं, हो सके तो मीठा भी। दूसरी, जेई वायरस का टीका लगवाएं आज ही। तीसरी, मच्छर के काटने से बचें, मच्छरदानी में सोएं, पूरी आस्तीन के कपड़े पहनें। और चौथी, सफाई का खास ध्यान रखें। शौच के बाद, खाना बनाने और खिलाने से पहले और जानवरों को छूने के बाद हाथ साबुन से धोएं। घर के आसपास पानी इकट्ठा न होने दें। स्वास्थ्य विभाग, बिहार सरकार द्वारा जनहित में जारी।